गाजियाबाद में बिल्डर की मनमानी से लोग परिशान हो चुके हैं बिल्डर की मनमानी ने लोगों को प्रदर्शन करने पर मजबूर कर दिया है गाजियाबाद की वसुंद्रा में SKS मारलिन सोसाइटी के गेट पर सोसाइटी की लोगों ने प्रदर्शन किया है सोसाइटी के लोगों ने बिल्डर के खलाब जम कर नारे बाजी की है और मांगे पूरी नहीं होने पर भुखर ताल पर बैठने की चिताओने भी दी है ठीक कराने के लिए गया था आरोप है कि जैसे ही वह स्कूटे ठीक करा कर चले तभी फहीम और उसके साथियों ने दीपक को रोक लिया और पिटने लगे हमलारों ने बिच सड़क पर दीपक के साथ ना सिर्फ मार पीट की बलकि उनकी स्कूटी वह मुवायल भी तोड़ दिया दीपक का ये भी कहना है कि फहीम और उसके दोस्त मिलकर उसकी पिटाई करते वी बार बार बोल रहे थे कि तु बहुत हिंदों का नेता बनता था आज हम तुझे नेता बनाएंगे वहे इस मामले में पोलिस का कहना है कि पिड़ित की तहरेर पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है कुछ आरोपियों के गिरफतारी हो गई है, बागी आरोपियों को भी शिग्र गिरफतार कर लिया जाएगा. जिम की कोई विवस्ता नहीं है, बच्चे तरस्ते खेलने के लिए कोई भी इसने एक भी कार्य पूरा नहीं किया, बाँचीत करी बेडर से बाचीत हम करते हैं, मेरे हिसाब से दस से पंदर लेटर वो साइन करके दे जाता है, जिखित में बेखे जाता है, बाँध ही व्यक्या चाहते प्रिशाचंस से भी चाहते हैं, हम लोग पत्रकार लोगों से भी चाहते हैं, कि हमारी बात रखी जाए, और इस बील्टर से हमारी एमगीमिनेटीज के उफ़र और कारिय करवाया जाए अगर यह तो हमारा कारिय करें यह फिर इस पर केस बाजी हो और सरकार प्रसाशन इससे काम कराएं कितने परिवार रहते हैं इसमें 150 से परिवार इसमें 600 लोग टोटल रहते हैं यहां पर इस फिल्डिंग में देखा है तो पूरे 19 फ्लोर नाइंटीन फ्लोर से अगर कोई नीचे ग्राउंट फ्लोर पर आ रहा है चार बार लिफ्ट बंद होती है चार बार जटके लगते हैं इसमें बच्चे भी होते हैं बुज साल के बच्चे भी हैं सब इतने डर जाते हैं कि लिफ्ट में घुसने से डरते हैं लिफ्ट ऊपर से नीचे आती है जटका लगता है बहुत ही ज्यादा गंदा एकदम डरावना हो रहाता है मलब जान को खत्रा है पार्किंग की स्विदाएं नहीं है यहां पे स्वीमिंग के थुरू जाना होगा हम अपनी मांग्या में आगे रखने लोगी धरने पे बैठेंगे आगणा इनके घर के सामने करेंगे चीच करना हो हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ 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 है आगे ओजिए